आप लोग का रिकमेंड है आप लोग की काफी कमेंट्स आए थे कि जो भी रिसेंटली ही लाँच हुआ है बोट रॉकर्स 425 ओन यर वाइलेस हेटफोन उसे हमें कमपैर करना चाहिए हमारे फेवरेट बोट रॉकर्स 550 ओवर दे यर वाइलेस हेटफोन के साथ वीडियो की शुरुआत एक लाइक से हो जाए तो मजा ही आजाए और लगया चल्ल पर नए है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए इस वीडियो में बिल्कुल टीटेल तरीके से करेंगे दोनों के कमपैरिजन सबसे पहले हम चेक करेंगे बेसिक दिफरेंसे चेक फिर रम चेक करेंगे दोनों की बिल कॉलिटी, सांग कॉलिटी, बेस कॉलिटी, कॉल गॉलिटी, गवérique एट पास से पास से हम डिए करेंगे विछ वन इस बेट रंद विच वन थूश्ट बाइय विच वन यूश्ट बाइड kindly subscribe our channel, hit the like button, comment, share as much as possible so we can make more good stuff for you all. So, let's get started. All the time, we will check out the two basic differences. So, here you can see comparing the Boat Rocker 425 with the Boat Rocker 550, 425 में आपको latest Bluetooth version 5.2 technology मिलेगी, 550 में आपको Bluetooth version 5.0 मिलेगा. 425 में आपको 40 mm के dynamic drivers मिलेंगे, 550 में आपको 50 mm के dynamic drivers मिलेंगे. 425 में सिव आपको Bluetooth connectivity का option मिलने वारा है, लेकिन 550 में आपको Bluetooth plus AUX connectivity दोनों का ही option मिल जाएगा. And Boat Rocker 425 में आपको dual device pairing, beast mode मिल जाएगा for better gaming experience, and ENX technology मिलेगी for better calling experience. ये तीनों चीज़ें मिसिंग है, Boat Rocker 550 में. And Boat Rocker 425 में आपको Type-C का charging port मिलेगा, and 550 में आपको micro USB का charging port मिलेगा. दोनों में ही आपको 500 mm की battery मिलेगी, 425 में आपको approximately 25 अरस तक का playtime मिल जाएगा on a single charge, अगर आप music का 50-60% volume पे सुनते हैं तो, and 550 में आपको 20 अरस तक का playtime मिलेगा, और single charge अगर आप music को 50-60% volume पे सुनते हैं तो, and Boat Rocker 425 में आपको fast charging का option भी मिल जाएगा, जो कि ये part missing है, Boat Rocker 550 में. And 425 का price अप्रॉक्सिमेटली 1700 रुपीज, and 550 का price अप्रॉक्सिमेटली 2000 रुपीज. But जो price point दोनों का fluctuate होता रहता है, offers और डील्स के हिसाब से, जो Boat Rocker 550 है, उसको 15 सोर रुपे के आसपास भी grab कर सकते हैं, जब offers और डील्स आती है, उस हिसाब से वैसे, दोनों के ही मैंने possible links भी दे दिया है, अगर आपको उनका current price चेक आउट करना है, तो महाँ पर जाकर चेक आउट कर सकते हैं, लेकिन जो देखा जाए, features part is, specifications part है, आपको latest मिलेंगे 425 में, इस इस कंपेर्ट तू 550, योगी 550 बहुत पहले launch हो चुगा था, अभी के हिसाब से आपको enhancement मिलेगी, यह काफी features को लेके, specifications को लेके, 425 में is compared to 550, बात करेंगे look and feel की, सबसे पहले हम पकरते हैं, recently launch boat rockers 425 को, इसमें आपको बिल्कुल proper on-ear wireless headphones मिलने वाले हैं, इसमें आपको foldable option नहीं मिलेगा, simply scope ऐसे rotate कर सकते हैं, friend की तरफ से, and पूरी आपको मिलने वाली है, plastic build quality, headrest आपको अच्छा मिल जाएगा, cushions आपको soft मिल जाएगे, बिल्कुल proper तरीके से, and जो इसके hinges दियेगा, वो भी आपको बिल्कुल plastic के मिलने वाले है, build quality इसकी अच्छी है, बहुत आप premium नहीं बोल पाएंगे, हो सकता है, आपको थोड़ा बहुत compromise करना पड़े, build quality को लेके, इसको आपको carefully use करना पड़ेगा, and अगर आप इसको proper तरीके से, head पे लगाएंगे, कानों में set करेंगे, headrest proper set करके, तो अच्छे से कानों को pack करते हैं, over the ear headphones तो नहीं है, कानों के उपर ये टिक जाएंगे अच्छे से, लेकिन बिल्कुल इसमें आपको long term के लिए, अगर आपको use करना है, तो इसको आप definitely option में रख सकते, काफी आपको softness मिल जाएगी, और काफी lightweight headphones ही है, बात करेंगे boat rockers 550 की, यहाँ पर आपको boat rockers 550 में, proper over the year wireless headphones मिलने वाले हैं, जो build quality है, में को साफ साफ बैटर लग रही है 550 की, as compared to 425, इसमें भी आपको बिल्कुल अच्छे headrest मिल जाएंगे, cushions आपको बिल्कुल soft मिल जाएंगे, और इसमें आपको मिलने वाले है metallic hinges, प्लास्चिक और metallic का आपको finish मिल जाएगा पूरी body का, लेकिन जो premium ने से आपको better लगेगी 550 में, as compared to 425, अगर आप proper तरीके से कानों में इसको set करेंगे, तो कानों को पूरा ये pack कर देते हैं, काफी बड़े आपको over the ear headphones मिलने वाले हैं, और इसमें भी आपको foldable option नहीं मिलने वाला है, simply rotate करते हैं, इसके earcups, foldable option इसमें भी आपको नहीं मिलने वाला है, and दोनों में ही आपको मिल जाएंगे multifunction buttons, तीन आपको proper multifunction buttons मिल जाएंगे, you can play, pause, answer, call, reject, call, next track, previous track, volume up, down, activate the voice session feature, सब आपको पाएंगे buttons के through, and बड़े आपको proper motive buttons मिल जाएंगे, ऐसाच कोई दिक्कत देने वाली इनको यूज़ करने में भी, and plus point यह है कि 550 में आपको Bluetooth Plus Aux को option मिल जाएंगा, जो कि 425 में simply आपको स्वी Bluetooth connectivity मिलने वाली Aux को option नहीं मिलने वाला है, and जो Boat Rockers 425 है, उसमें आपको एक dedicated beast mode मिल जाएगा, एक अलग से button मिल जाएगा, dedicated beast mode for better gaming experience, और जो gaming N.A.R. आपको better मिलने वाली है, साफ-साफ 425 में, जो इन और यह experience है, जो surrounding आपको आवाज मिलेगी, अगर आप गोलिये चलेंगे तो आपको proper पता चलेगा, गोलियों के आवाज है, foot steps के आवाज है, आपको जादा betterment मिलीगी, और low latency के ताप गेमिंग एंजॉई कर पाएगे, 425 में, as compared to 550, 550 में भी आपको decent gaming experience मिल जाएगा, कहीं ना कहीं आपको हो सकता, 425 में आपको मिलने वाला है, 40 mm के dynamic drivers, 550 में आपको मिलेगा, 50 mm के dynamic drivers, लेकिन loudness आपको दोनों में ही अच्छी मिल जाएगी, ऐसा नहीं कि आपको loudness तो थोड़ा फरक देखने को मिलेगा, loudness आपको बहुत जादा मिल जाएगी, और अगर हम बात करेंगे में लिए sound leakage की, दोनों में ही आपको sound leakage मिलने वाला है, लेकिन 425 में आपको ज़्यादा sound leakage मिलेगा, comparatively as compared to 550, 50 आप 60% volume से आप उपर सुनेंगे, तो बाहर की आवाज बिल्कुल जो बाहर बंदा बैठा है, आपकी आवाज exactly बता पाएगा क्या आप सुन रहा है कानों में, sound leakage का आपको problem ज़्यादा देखेगा 425 में, 550 में अगर आप 70% volume से उपर सुनेंगे, तो sound leakage देखेगा, लेकिन ज़्यादा आपको sound leakage मिलेगा 425 में as compared to 550, जो loudness है, आपको दोनों में अच्छी मिल जाएगी, लेकिन अगर आपको detailing की साथ music enjoy करना है, दोनों में ही आपको अच्छा music experience मिल जाएगा, loudness आपको बढ़िया मिल जाएगी, vocals से clarity आपको बढ़िया मिल जाएगी, instrument का separation और जो treble से वो आपको balance मिल जाएगी, आपको music को लेके particularly, ऐसे जाएगा दिक्कर फिल नहीं होगे, आप दोनों में से किसी को की option में रख सकते हैं, music part को लेके, बात करेंगे base की, अगर आप properly base lover है, base head है, आपको कानों में surrounding, punchy ने सथा powerful और boosted base चाहिए, आप definitely 425 पो consider कर सकते, उसमें आपको surrounding powerful और पंची ने सथा boosted base मिल जाएगा, 550 में न क्या आप पूरा over the year कानों को सही तरीकी से pack करते हैं, बेस के distribute हो जाता है, हलके हलके आपको proper base effects आएंगे, लेकिन ज़्यदा powerful और boosted base effects नहीं आएंगे, लेकिन 425 में आपको ऐसे लगए कि कारों से हलकेल के headphones उचक रहे हैं, ज़्यदा powerful, पंची ने सब्सक्राइब, बेस्ट experience आप बोल सकते हैं, powerful और boosted base का आपको ज़्यदा experience बेटर मिलेगा, 425 में as compared to 550, बात करेंगे calling की, calling आपको दोनों में ही अच्छी मिल जाएगी, अगर wireless calling करते हैं, तो आपको थोड़ों बहुत better experience मिल सकता है, 425 में, लेकिन मुझे calling पार्ट को लेके जादा दिक्कत नहीं लगी, अगर आप online classes करते हैं, zoom meetings करते हैं, अगर आप घर में बैठे calling करते हैं, तो दोनों में साब किसी को भी option में लख सकते हैं, लेकिन फिर भी आपको थोड़ी बहुत clarity है, means calling के time पर आपको थोड़ी बहुत एक कतम में आगे बहुत सकता हूँ, आपको 425 में better मिलेगी as compared to 550, लेकिन calling आपको दोनों में ही अच्छी मिल जाएगी, calling पार्ट को लेकिन मुझे सच कोई दिक्कत दिलेगी दोनों ही हेटफोंस में, यह तो हो गए सारे के सारे differences, मैंने आपको सब बता दिया exactly कौन किस में आगे, कौन किस में पीछे, बिल्ट कॉल्ट किस की better है, और all end of that आगर मुझसे पूछाएगा which one to opt for, तो यार देखा जाए, अगर आपको built quality से compromise नहीं करना है, अगर आप prefer करते है over-the-ear wireless headphones, so 550, अभी बिल्कुल justify करते हैं, market में अच्छे जे stand करते हैं, one of the perfect, आप over-the-ear headphones बोल सकते हैं, price point के हिसाब से, definitely for a good music experience, decent based experience, good calling experience and good gaming experience, उसको option में रख सकते हैं, aux का input भी आपको उसमें मिल जाएगा, जो कि 425 में missing है, लेकिन अगर आपको, means अगर आप 425 कंसेडर करते हैं, तो आपको थोड़ा बंदा quality से compromise करना पर सकते हैं, उसकी जो build quality है, promising नहीं दी गई, यह उतनी up-to-the mark नहीं दी गई, अगर आप carefully use करेंगे, तब ही आपको proper durability मिल पाएगी, लेकिन output से कोई compromise नहीं किया गा, आपको अच्छा music experience मिल जाएगा, powerful base experience, good calling and perfect gaming मिल जाएगी, उसको भी आप option में रख सकते हैं, अगर आप on-ear wireless headphones consider करना चाते हैं तो, मैंने exactly दोनों के difference आपको बता दी, I'll try my best to help you out with that. So this was all about the comparison between the Boat Rocker's 425 on-ear wireless headphones with the Boat Rocker's 550 over-the-ear wireless headphones. Hope you like this one and as I told you if you are new to our channel, kindly subscribe our channel, hit the like button, comment, share as much as possible, so we can make more good stuff for you all. So thank you for watching this one and see you in the next video. Thank you. झाल